सल्मान खान का मोस्ट पॉपुलर और कॉंट्रवर्शियल शू बिग बॉस सीजन 14 लगातार चर्चाओं में बना हुआ है शो में आए सभी कंटेस्टेंट अपने फैंस को जम कर एंटरटीन कर रहे हैं वहीं दूसरी ही ओर मेकर्स कई बड़े बदलाव करते हुए भी नजर आ रहे हैं जी हाँ शो के शुरुआत से लेकर अब तक शो में कई बड़े बदलाव किये जा चुके हैं शो में देखा जाए तो इन बड़लाव को देखने के बाद फैंस भी काफी हैरान हैं लेकिन साथ ही साथ काफी एकसाइट भी नजर आए हैं इसभार शो में नई कंटेस्टेंट की एंट्री के साथ साथ सेनियर्स की एंडरी भी की गई जहां एक और शो की शुरुवात में बिग बॉस सीजन 13 की विनर सिधान शुकला वही बिग बॉस की एकस कंटेस्टेंट और टीवी की पॉप्लरर अक्टरस हीना खान तो वहीं तूसरी ही ओर बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट रहे चुकी गौहर खान की भी एंट्री हुई थी। ऐसे में देखा जाए तो शो में सीनियर्स की एंट्री देखने के बाद फान्स भी काफी हैरान रहे गए। लेकिन इसी बीच खबरें सामने आई बिग बॉस सीजन 13 के रनर अप रह चुके मॉडल आसीम रियाज को लेकर भी बीते कुछ दुनों पहले खबरें सामने आई थी कि आसीम रियाज भी बिग बॉस सीजन 14 का हिसाब बन सकते हैं। लेकिन आसीम ने इस आफर को ठुकरा दिया। एक इंट्रिव्यू में हाल ही में बताया है कि आखिरकार उन्हों ने इस आफर को क्योंट ठुकराया था। आसीम ने कहा है कि हाँ मुझे आफर किया गया था लेकिन मुझे बिग बॉस के घर में 140 दिन बिताने पड़ती जो की एक लंबा समय है। मैं अभी इससे रिकवर हुआ हूँ और यह आपकी दिमाग पर एक गहरा असर छोड़ता है। और आप चीजों को याद करने लगते हैं। इसलिए मैं वहाँ दोबारा नहीं जाना चाहता। मेरे लिए वहाँ जाने का अभी भी सही समय नहीं है। मैंने सोचा कि मैं अपनी लाइफ में अच्छा कर रहा हूँ। अगर आगे मुझे मौका मिलेगा तो मैं जाऊँगा। लेकिन इमानदारी से कहूँ तो जब इस बार मुझे ओफर किया गया था तो मैं तैयार नहीं था। और इस तरह से आसीम रियाज ने बताया कि आखिरकार वें बिग बॉस के घर में क्यों नहीं जाना चाहते है। वहीं बिग बॉस से हट कर आसीम रियाज लगातार अपने music video albums को लेकर चर्चाएं बटो रहे हैं। फैंक्स आसीम रियाज की म्यूजिक वीडियो एल्बम्स को काफी पसंदी कर रहे हैं और लगातार अपने फैंक्स के दिलों पर राज कर रहे हैं आसीम रियाज हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे हैं पना देखते ओल्बम्स के में इतना ही थाया झांट पना ही तब खास से एल्बम्स के लिएका फास सेभी पर वहे हैं